First of all guys, आप लोगों को scale की help से एक line draw करना है 8 cm का मैं आपको measurement बताता जारू हूँ, आप बहुत ध्यान से सुनेगा measurement को 8 cm का यहाँ पर मैंने line draw कर लिया है अब इससे आपको 4.5 cm distance पर एक point mark कर लेना है और उस point से आपको parallel बिलकुल scale line draw करना है आप लोगों को इन दोनों के बिलकुल एक क्वल है और यहाँ पर मैंने 11 cm का line draw किया हुआ है इतना draw का निकाथ आप लोगों के लाइट लिएरेस कर लेना है क्योंकि रफ इस्ट्रक्चर है, इसकी help से हम इस diagram को बहुत ही easily draw कर पाएंगे अब आप लोगों को इन दोनों लाइनों को मैंने बहुत ही लैट लिएरेस किया है ताकि मुझे आसानी से शो होता रहे है और आपको भी यह आपके diagram में दिखते रहेंगे simply अब आप लोग देशेते हैं यहाँ पर ने दोनों के बीच में मैंने उपर की तरफ को कुछ इस तरह का structure ड्रो कर लिया है अब हमें नीचे की तरफ ले जाने है curve line सेम आप लोग को right hand side करना है हम लोग ने scale के आप लाइन ड्रो की दिलिए बिल्कुल बैसे ही उसी के उपर हमें curves के साथ लाइन ड्रो करना है जैसे curve यहाँ पर हम मैं बनाता जारा हूँ वैसे ही आप लोग को करना है आप simply मुझे follow करते जाए अब इसके अंदर आप लोग को ड्रो करना एक shape बहुत light shape को ड्रो कीजिएगा जैसा मैं कर रहा हूँ मैंने और भी कई है से important diagram मना हुए उन वीडियो का लिंक आपको रैट सड़े उपाया बट आप मिल जाएगा अब इसे मैं raise कर लिदा हूँ रैट ली अंदर वाले पार्ट को अब इसमें हमें draw करना है जैसा मैं draw कर रहा हूँ वेको same आप लोग draw कर लिजिए यह draw हो गया अब इसके नीचे वाले section में हमें draw करना है कुछ इस तरह के structures अंदर same manner में आपको जितना भी अंदर का trunk like structure का portion है सब में ऐसे ही draw करने है मैं वीडियो को थोड़ सा fast कर देता हूँ आप लोग वीडियो को pause कर के यहां से draw कर सकते हैं मेरे साथ आप लोग देख लिजिए कैसे मैं draw करना हूँ वेको same आप लोग को करने हैं तो कुछ तरह से हम लोग ने इस डागराम को draw कर लिया complete अब मैं ऐसे यहां पर labeling कर देता हूँ further आप लोग आप लोग अगरेंगा भी ड्रागा तो आप लोग complete कर लिजिए अब लिजिए अच्छे लगा तो वीडियो को लाइक करें ऐसे इडिये सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमाई इडियो चाहूँ सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और अगर आपको किसी आड़ा करना प्रॉलम हो तो आप मुझे कमेंड बाक्स में जरूर बताईएगा